नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। गुजरात में अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज करने वाली भारतीय जनता पार्टी ने एक साथ कई रिकॉर्ड बना दिए हैं। गुजरात में BJP ने सर्वाधिक संख्या में विधानसभा सीटें जीतने का तो रिकॉर्ड बनाया ही, इसके साथ ही सबसे ज्यादा मत प्रतिशत हासिल कर अब तक के सब रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। यही नहीं, BJP के नाम एक और उपलब्धि यह है कि सबसे ज्यादा वोटों से जीतने वाले उम्मीदवारों की संख्या का भी उसने एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। गुजरात में लगातार सातवीं बार सत्ता में पहुँची BJP ने जहाँ मतदाताओं का इस विजय के लिए धन्यवाद दिया है, तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत केंद्रीय व अन्य प्रदेशों के उन नेताओं का भी आभार जताया है जिन्होंने गुजरात में सघन चुनाव प्रचार किया। अहमदाबाद में राज्य BJP मुख्यालय कमलम में आज मुख्यमंत्री Bhupendra Patel और प्रदेश BJP अध्यक्ष सी आर पाटिल जब पहुँचे तो कार्यकर्ताओं का उत्साह देखने लायक था। इस अवसर पर सी आर पाटिल और Bhupendra Patel ने एक दूसरे को मिठाई भी खिलाई। इसके बाद पाटिल ने एक संवाददाता सम्मेलन में बताया कि मुख्यमंत्री के रूप में Bhupendra Patel 12 दिसंबर को दोपहर 2 बजे शपथ ग्रहण करेंगे। उन्होंने कहा कि शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेताओं को आमंत्रित किया जाएगा। पाटिल ने इस दौरान चुनाव प्रचार के समय आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की ओर से किए गए वादों पर कटाक्ष भी किया। आइए देखते हैं gujarat bjp अध्यक्ष सी आर पाटिल और मुख्यमंत्री Bhupendra Patel के विजयी बयान की बड़ी बातें।
भाजपा की यह भव्य विजय 27 वर्ष के भाजपा के सकारात्मक कार्य का विजय है। हमने जनता की सेवा और कल्याण को आदर्श मानकर कार्य किया। हमने अपने प्रचार अभियान के दौरान सुशासन और विकास के हमारे जो वादे थे वो साकार किए। संकल्प को गुजरात के हर कोने तक पहुँचाने का प्रयास किया। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विकास कार्यों को धरती पर उतारने का काम गुजरात की Bhupendra Patel सरकार कर रही है। हम भव्य गुजरात, वैभवशाली गुजरात और अग्रसर गुजरात का सपना साकार करने का लक्ष्य लेकर चले हैं। गुजरात की जनता ये जानती है और समझती भी है कि गुजरात का विकास केवल और केवल आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन वाली सरकार ही कर सकती है। इसी का परिणाम ये चुनाव के नतीजे हैं। गुजरात के युवा, महिला, किसान, विविध समाज के मतदाता, जिन्होंने गुजरात के हित में और गुजरात के विकास के लिए, गुजरात और देश को सुरक्षित रखने के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी साहब के ऊपर फिर से मक्का विश्वास रखा है और भाजपा के ऊपर भरोसा किया है। यह विश्वास को बनाए रखना यह विश्वास को दृढ़ करना और सत्ता प्राप्ति के पर्याप्त सत्ता के माध्यम से लोगों की सेवा करने की परंपरा भारतीय जनता पार्टी के चुने हुए प्रतिनिधि और भाजपा आगे बढ़ाएगी। गुजरात में बाकी राजनीतिक दल ने भी बड़ी बड़ी योजनाएं बनाई, बड़े बड़े वादे किए, क्योंकि उन्हें सत्ता में तो आना ही नहीं था। इसीलिए जनता को गुमराह करने के लिए अनेक वादे किए जो कभी भी पूर्ण कोई भी पार्टी कर नहीं सकती है। गुजरात की शांति, स्थिरता और समृद्धि को कलंकित करने के बद इरादे से उन्होंने इस इलेक्शन में हिस्सा लिया और युवाओं की शक्ति, सामर्थ्य को अपाहिज करने के लिए लुभावने वादे किए। गुजरात की विकास यात्रा को रोकने वाली राष्ट्र विरोधी शक्तियां भी इस चुनाव में दिखाई दी, मगर ये गुजरात है जो अपने सामर्थ्य और अभिमान को अच्छी तरह पहचानती है। इसी कारण इस चुनाव में ऐसी सभी गुजरात विरोधी षड्यंत्रकारी शक्तियों को नकार कर भाजपा को अद्भुत अद्भुत विजय दिया है। कई लोगों ने तो हमारी सरकार बनेगी ऐसा लिखकर दिया, किसी ने कहा कि परिवर्तन हो जाएगा।
साथियों, ये जितना जश्न मनाने का मौका है, उतना ही ये परिव्यक्ता और साथ विचार करने और जनता को विश्वास व प्यार को समझाने का अवसर भी है। जनता के विश्वास के प्यार को भी समझने का अवसर है। अगर गुजरात की जनता बार बार भारतीय जनता पार्टी को जिम्मेदारी सौंपती है तो आइए हम आदरणीय नरेंद्र भाई के दिशा दर्शन में पंचनिष्ठा और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को मजबूत करें। राज्य के विकास और कल्याण के अपने लक्ष्य की और हमें तेजी से आगे बढ़ाएं। साथियों, भारतीय जनता पार्टी का संकल्प अन्य पार्टियों की तरह सिर्फ चुनावी वादों का घोषणा पत्र नहीं, बल्कि यह गुजरात की अगले पांच वर्षों की लंबी सुनियोजित और वैश्विक यात्रा का प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई के मार्गदर्शन में बना हुआ दस्तावेज है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।